हलो फ्रेंड्स स्वागत है आपका मेरी रसोई में और आज हम बनाने जा रहे हैं सर्दियों की सबसे पसंदिदा मीठाई स्वीट गुड़ वाली मुंगफली के चिक्कि तो इसके लिए मैंने बराबर मात्रा में गुड़ और मुंगफली को लिया हैं और मुफली को मैंने पहले ही हलका रोस्ट करके उसके चिलके उतार दिये हैं और दानों को आधे-ाधे कर दिये हैं मैंने तो चलिए पैन में थोड़ा घी लेंगे एक चम्मच के लगबग हम घी डालेंगे पैन में क्योंकि गुड़ चिपके ना इस वज़े से हम उसमें थोड़ा घी डालेंगे जितनी हम एक कप मैंने यहां पर मुँफली लिया है तो उतने ही मादरा में हमने गुड़ लिया है यहां पर और गुड़ आप कोई भी क्वालिटी का ले सकते हैं गुड़ मेरी थोड़ी सी लाल वाली है आप थोड़ी इस से लाइट कलर की आती है मार्केट में बहुत तर और हमें फ्लेम को low to medium ही रखना है जब ये अच्छी तरह से गुड़ पिखल जाए तब आप medium to high कर सकते हैं और ये देखिए गुड़ हमारा उबलना भी शुरू हो चुका है अब ये गुड़ बहुत ही हलका हो गया है ये देखिए क्योंकि इसमें air bubbles भरत गए है अब हम इसे हाथों से तो चेक नहीं कर सकते क्योंकि ये बहुत ही गरम होता है तो इसे हम एक कटोरी पानी के साथ चेक करेंगे अगर ये हमारा गुड़ अच्छे से काच की तरह ब्रेक हो जाता है तो चाशनी समझते हैं तैयार हो गई है और नहीं अगर तूपता तो मतलब चाशनी हमारी तैयार नहीं है तो ये देखिए ये अभी इलस्टिक की तरह ऐसे खुच रहा है मतलब हमारी चाशनी को अभी और टाइम चाहिए तो फ्रेंड्स आज की रेसिपी अगर आपको अच्छी लगे तो प्लीज लाइक सब्सक्राइब शेयर करें और ये मैंने इस लैप पे ही फैलाया है तो वहां जिस भी बरतन में फैलाएं या ट्रे में फैलाएं उस जगे को आप पहले ही घी से ग्रीस कर लें क्यूंकि बाद में टाइम नहीं मिलता है सब कुछ बहुत जल्दी जल्दी करना पड़ता है इसलिए आप पहले से घी लगा के ग्रीस कर लें तो अभी अब फिर से चेक कर रहे हैं ये अगर अच्छी तरीके से तूट जाता है तो समझे हमारा चाशनी तयार है ये तूट रहा है पर थोड़ी सी कसर बाकी रह गई है तो बस पांच मेंट और उसके बाद में इसमें मौफली मिला दोंगी बस थोड़ी देर में ही मैंने देखिए तयार हो गया है तो मैंने पीनट डाल दिया इसमें और अब इसे जल्दी से जल्दी हमें मिला कर तुरत ही फैला देना है आप चाहें तो इसके साथ साथ और भी दूसरे ड्राइफ रूट भी डाल सकते हैं या तिल डाल सकते हैं सर्दियों में दूप में बैट कर चिक्की खाएं बहुत ही अच्छा लगता है और ज्याद अतर लोग ऐसे करते हैं तो यह बहुत ही फेवरेट मिठाई है सर्दियों की और इसे आप उपर से भी अच्छी तरह से लेबल कर दें तो बेलन में घी लगाकर आप लेबल कर सकते हैं और फ्रेंड्स जब एक मेंट और हो जाए ठंडा हो जाए लगबग पूरी तरीके से ठंड नहीं होना है ठंडा तब इसे हम चाकू से शेप दे देंगे जिस भी शेप में आपको काटना हो तो हलके गरम में ही आप पहले से ही निशान डाल ले बाद में फिर निशान नहीं डाल पाएगा इसलिए हलके गरम में ही ऐसे काट लेंगे हम इसे और जब पूरी तरी से ठंड हो जाएगा, पूरे तरीके से ठंडी हो जाएगी, तब इसे हम अलग-अलग निकाल लेंगे, तो ये देखिए, अब ठंडा हो चुका है, इसे हम हाथों से भी टच कर सकते हैं आराम से, और ये निकल भी आ रहा है, चोकोर-चोकोर शेप में मैंन हो जोदे, और चुक्की का मज़ा लें, बहुत ही टेस्ती चुक्की बनती है, घरकी बनाई होई, तो इस तरीके से आप भी ट्राइए करें, बहुत फटफट बन जाती है, हा लेकिन थाली को पहले से ही, ग्रीस कर लें, बाद में टाइम नहीं मिलता, आप पहले से ग्रिस क कितनी अच्छे से क्रंची चिक्की तयार हुई है आसानी से तूट रही है तो आपको आज की रेसिपी मेरी कैसी लेगी फ्रेंड्स आप में कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं यह देखिए बहुत ही अच्छे से तूट रही है यह आप इस तरीके से घर पर अपने और कैसी बनी हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं आपकी कमेंट से ही हमारा होसला बढ़ता है और मैं आपके लिए और अच्छी अच्छी रेसिपी ला सकती हूं आप मुझे सुजाव भी दे सकते हैं कि अगली वीडियो में मैं कौन सी रेसिपी शेयर करूं आप सब के लिए तो थैंक्स वर वाचिंग फ्रेंड्स बाई बाई